नमस्कार यह देखिए यह पुरानी टी-शर्ट से केरीवेक मैंने इसको घर पर बनाया है यह कैसे बनाया गया है बहुत यासेन तारीक है इसको बनाने का है और यह कैसे बनाया गया है तो चलिए इसको सीखते हैं यह देखिए यह मैंने टी-शर्ट ले रखी है इससे केरीवेक बनाते हैं तो देखिए इसमें स्लिप छोटी है बड़ी होती तो इसको यहां से कट कर देते हैं यह छोटी स्लिप है तो इसको क्या करेंगे इसको अंदर की तरफ ऐसे करके इस तरीके से ऐसे इस तरीके से यहा इसको अंदर मुड़ जाएगा, तो चलिए इसकी पहले हम दोन तरफ सिलाई कर लेते हैं, यह देखिए, यह मैंने सिलाई इस दोन तरफ से कंप्लेट कर लिया, अब इसके बाद इसको आप पलट लीचिए, इस तरीके से, और यहां से लेके, इस जगे से, इस जगे से थुड़ा इसको दो इंच कर आओ, इसको आप यहां से सिलाई करके दबातीजिए, ऐसे करके, इस जगे से आप सिलाई इस तरीके से लिजिए, यहां से, यहां पर यह देखे यह दूंच करके इस तरीके से हाँ पर और यहां से लेकिए यह इस जगें से करके इसको जो है ऐसा दबा दीजी इतना तो चलिए इसिलाइ कंप्लिट करतें यह देखी, मैंने यहां से, यह सिलाई यहां से लेकर, यह कंप्रिट कर लिए है, इस तरफ से भी और इस दो दो अश्चों कंप्रिट हो गई है। आप ईसके बाद आप यहां से यह नीचे कहला हुआ इको आप सिरीके से आप मसीन पर इसे रख किया है यहां से आप शिल देजैने दिए तरह पहले इसकी सिलाही धर कोंपरेट कर देआ है यहां से यह यह देखिए मैंने यह नीके सिलाह Suzanne कर दिए अब इतको पलट दीजिए आप ऐसे खरके यह देखें यह बनके यह कम्प्रीट हो गया यह देखिए यह कितनी आसान तरीके से पुरानी टीशर्ट से आप इसको घर में बना सकती है और इसमें सावान भी यह देखिए इस सावान को आप इसमें आराम, इसमें रख लिजिए इन निटान को टांग देजिए और आप इससे निकाल के समण यूज कर आप पुरानी टीशर्ट से घर में बहुत आसान तरीके साब इसको बना सकती है ऐसे मोर इंटरस्टिंग वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रस करें ताकि आने वाले वीडियो की अपडेट आपको मिल सकें धन्यवाद